नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
सलमान खान का मानना है कि OTT प्लेटफॉर्म से वल्गैरिटी खत्म होनी चाहिए। उनका मानना है कि OTT प्लेटफॉर्म्स पर भी सेंसरशिप होनी चाहिए। सलमान ने कहा कि आजकल 15-16 साल के बच्चे तक ऐसे कंटेंट देख रहे हैं। सलमान का कहना है कि हम इंडिया जैसे देश में रहते हैं, हमें इतना वल्गर कंटेंट नहीं दिखाना चाहिए। अगर कंटेंट साफ सुथरा हुआ तो व्यूअरशिप और बढ़ेगा। सलमान का कहना है कि वो ये बिल्कुल नहीं मानते कि OTT TV का कूल वर्जन है। उन्होंने कहा कि वो उन्नीस सौ अट्ठानवे से फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, उन्हें कभी ये सब नहीं करना पड़ा। सलमान ने कहा कि OTT पर अश्लीलता, नग्नता और गाली गलौज ये सब बंद होनी चाहिए। फिल्म फेयर अवार्ड से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते हुए सलमान ने कहा, अब हर कोई फ़ोन पर ऐसे कंटेंट देख रहा है और यहाँ तक कि छोटे बच्चे भी इसे एक्सेस कर रहे हैं। आजकल बच्चे पढ़ने के बहाने डिवाइस लेते हैं और उसमें ये सब चीज़ें देखते हैं। क्या आपको अच्छा लगेगा कि आपकी छोटी सी बेटी ये सब देखे? सलमान खान ने उन एक्टर्स पर भी कटाक्ष किया जो ऐसे प्रोजेक्ट में काम करने पर अपनी सहमति देते हैं। उन्होंने कहा, आपने लव मेकिंग सीन्स कर लिए, किसिंग, एक्सपोज वगैरह सब कर लिया, ये सब करने के बाद अपनी बिल्डिंग में घुसते हैं तो आपका वॉचमैन भी वही कंटेंट देख रहा है। मुझे लगता है कि सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यह सही नहीं है। हमें ये सब करने की ज़रूरत क्यों है? हम हिंदुस्तान में रहते हैं, लोगों को थोड़े साफ सुथरे कंटेंट पर काम करना चाहिए। बीच में काफ़ी ज़्यादा हो गया था, अब जाकर थोड़ा कंट्रोल आया है। सलमान ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में यंग एक्टर्स पर भी चुटकी ली। उन्होंने कहा कि आजकल के एक्टर्स मेहनती है, साथ ही टैलेंटेड भी है, लेकिन वो सलमान फिर भी इनसे हार नहीं मानेंगे। सलमान ने अपने साथ शाहरुख, आमिर, अक्षय और अजय का नाम लेते हुए कहा, हम इतनी जल्दी रिटायर नहीं हो रहे हैं, हम अपनी फीस तभी बढ़ाते हैं जब हमारी फिल्में चलती है। इसे देखते हुए यंग एक्टर्स भी अपनी फीस बढ़ा देते हैं, भले ही उनकी फिल्म चले या ना चले। हिंदी फिल्में क्यों नहीं चल रही, सलमान ने इसके पीछे की भी वजह बताई। उन्होंने कहा, मैं लंबे समय से सुन रहा हूँ कि हिंदी फिल्में नहीं चल रही। मुझे लगता है कि फिल्में ही गलत बनाई जा रही है, तभी वो बॉक्स ऑफिस पर फेल हो रही है। मेकर्स को लगता है कि वो बेस्ट फिल्में बना रहे हैं, लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं है। आजकल के फिल्म मेकर्स को लगता है कि पूरा भारत सिर्फ मुंबई के विशेष इलाकों तक सिमटा हुआ है, हालांकि ये देश इससे बहुत अलग है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।